नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम इस अध्याय से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण आंकिक प्रश्नों को हल करते हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पहला आंकिक प्रश्न दिया गया है और हमसे पूछा जा रहा है कि दो कला संबद्ध प्रकाश पुंज जिनकी तीव्रताएँ आई तथा फोर आई है, में अध्यारोपण होता है। परिणामी पुंज की अधिकतम तथा न्यूनतम तीव्रताएँ ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिए, मान लेंगे कोई तरंगाग्र है और इसकी जो तीव्रताएँ हैं, इसका मान हो जाएगा I one और आई टू, इनकी दो तीव्रताएँ हो जाएँगी। अब यहाँ पर दो तीव्रताएँ होंगी तो इनके आयाम भी होंगे। तो मान लेंगे जो I one तीव्रता है, इसका आयाम A1 हो जाएगा और I2 तीव्रता का जो आयाम है, इसका मान हो जाएगा A2। अब यहाँ पर प्रश्न में क्या क्या चीज़ें कही जा रही हैं, इसे सबसे पहले हम नोट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, कहा जा रहा है कि जो इनकी तीव्रताएँ हैं, इसका मान है I तथा 4i। तो यहाँ पर I1 की वैल्यू हो जाएगी I और इसके पश्चात I2 की जो वैल्यू है, इसका मान हो जाएगा 4i। अब यहाँ पर देखिए, तीव्रता और आयाम में संबंध होता है। किस प्रकार का संबंध होता है? तो यहाँ पर देखिए, अगर हम I1 की वैल्यू को ज्ञात करें तो इसका मान हो जाएगा I1 is equal to K into A one square. इसी प्रकार से अगर हम I2 की वैल्यू को ज्ञात करें तो इसका मान कितना होगा? तो यहाँ से I2 की वैल्यू हो जाएगी K into A two square. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें इस वैल्यू को पुट करना है। तो I1 की वैल्यू कितनी है? I1 का मान I दिया गया है, तो यहाँ से I is equal to value हो जाएगा K into A one square. या इसे हम थोड़ा सा व्युत्क्रम करके लिख सकते हैं, उलट कर लिख सकते हैं। यहाँ से वैल्यू हो जाएगी K into A one square is equal to I. अब इसी प्रकार से इस वैल्यू को भी हम लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पर K into A two square लिखा गया है, तो यहाँ से अगर हम K into A two square की वैल्यू को ज्ञात करें तो इसका मान कितना होगा? इसका मान I two के बराबर हो जाएगा और I two की वैल्यू यहाँ पर दी गई है फोर आई, तो यहाँ से हम वैल्यू पुट कर देंगे फोर आई। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारे पास दो समीकरण प्राप्त हो रहे हैं, तो इसे हम लिखेंगे समीकरण नंबर एक और इसे हम लिख देंगे समीकरण नंबर दो।
अब यहाँ पर समीकरण एक में हम समीकरण दो से भाग देंगे तो यहाँ पे वैल्यू कितनी मिलेगी? देखिए यहाँ से हमें वैल्यू मिल जाएगी k into A one square upon में हम लिखेंगे k into A two square और इस इक्वल में मान हो जाएगा आई अपॉन फोर आई। अब यहाँ पर ये टर्म मिल गया और इसे हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए k और k कैंसिल हो जाएगा, i से i कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से a one square upon A two square की वैल्यू हो जाएगी एक बटे चार। अब यहाँ पर a one square upon A two square की वैल्यू एक बटे चार हो रही है, तो अगर हम इसका वर्गमूल ज्ञात करें तो इसकी वैल्यू कितनी होगी? तो यहाँ से देखिए, यहाँ से a one upon A two की वैल्यू हो जाएगी A one upon A two is equal to, इस टर्म का हम वर्गमूल ज्ञात करेंगे तो यहाँ से इसकी वैल्यू हो जाएगी एक बटे दो। अब यहाँ से अगर हमें ए वन की वैल्यू ज्ञात करनी हो तो ए वन का मान हो जाएगा A one is equal to एक बटे दो गुणे ए टू। अब यहाँ पर देखिए प्रश्न में हमसे ये पूछा जा रहा है कि परिणामी पुंज की अधिकतम तथा न्यूनतम तीव्रताएं ज्ञात कीजिए, यानी यहाँ पर हमें आई मैक्सिमम और आई मिनिमम की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पर अगर हम आई मैक्सिमम की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे तो इसकी वैल्यू कैसे प्राप्त होगी? देखिए इसके लिए फार्मूला हो जाएगा k into A one plus A two का होल स्क्वायर, और इसी फार्मूले की सहायता से हम यहाँ पर आई मैक्सिमम की वैल्यू को ज्ञात कर लेंगे। इसके पश्चात अगर हमें आई मिनिमम यानी न्यूनतम तीव्रता की वैल्यू को ज्ञात करना हो तो इसके लिए क्या फार्मूला होगा? तो यहाँ से आई मिनिमम की वैल्यू हो जाएगी I minimum is equal to K into यहाँ पर A1 और A2 इसमें से जो भी बड़ा होगा उस मान से हम आपस में घटा देंगे और इसका हम वर्ग कर देंगे। तो ये वैल्यू यहाँ पर हो जाएगी आई मैक्सिमम और आई मिनिमम की वैल्यू। अब यहाँ पर इनका हम अनुपात ज्ञात करेंगे, तो चलिए अनुपात ज्ञात करते हैं। तो यहाँ पर देखिए जब हम अनुपात ज्ञात करेंगे तो यहाँ से कुछ कैंसिल हो जाएगा। देखिए यहाँ से k और k ये वैल्यू कैंसिल हो जाएगी, तो यहाँ से आई मैक्सिमम और आई मिनिमम का हमें अनुपात प्राप्त हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा आई मैक्सिमम बटे आई मिनिमम का अनुपात, और यहाँ से वैल्यू हो जाएगा a one plus A two का होल स्क्वायर, और बटे में हम लिख देंगे a one minus A two का होल स्क्वायर या a two minus A one का होल स्क्वायर, जिसमें से जो बड़ा होगा उसी वैल्यू को हम घटा देंगे। अब यहाँ पर इस फार्मूले में हम सभी वैल्यूज को पुट करेंगे, तो यहाँ पर देखिए a1 की वैल्यू एक है, a2 की वैल्यू दो है, तो यहाँ पर a1 के स्थान पर एक पुट कर देंगे, a2 के स्थान पर हम टू पुट कर देंगे, इसका हम वर्ग कर देंगे, और बटे में यहाँ पर देखिए इन दोनों में से जो बड़ा होगा उससे घटाएँगे, तो a2 में से हम a1 घटाएँगे, तो a2 की वैल्यू यहाँ पर टू दी गई है, दो से हम एक की वैल्यू को घटा देंगे और इसका हम वर्ग कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर दो में एक जोड़ देंगे तो इसकी वैल्यू तीन हो जाएगी, इसका हम वर्ग कर देंगे, और दो में से एक घटा देंगे और तो यहाँ से एक प्राप्त हो जाएगा और इसका हम वर्ग कर देंगे। तो यहाँ से अगर हमें आई मैक्सिमम बटे आई मिनिमम इसकी वैल्यू को कैलकुलेट करना हो तो इसका मान कितना प्राप्त होगा, यहाँ से वैल्यू प्राप्त हो जाएगा। देखिए ये तीन का स्क्वायर किया गया है तो इसकी वैल्यू यहाँ पे नौ हो जाएगी, और एक का स्क्वायर किया गया है तो इसकी वैल्यू यहाँ पर एक प्राप्त हो जाएगी। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने परिणामी किरण पुंज की अधिकतम और न्यूनतम इन दोनों की तीव्रताओं की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि एक व्यतिकरण प्रतिरूप के लिए अधिकतम और न्यूनतम तीव्रताओं का अनुपात छत्तीस अनुपात एक है। व्यतिकरण करने वाली तरंगों के आयामों तथा तीव्रताओं का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर क्या चीजें दी गई हैं सबसे पहले उसे हम नोट करेंगे। तो देखिए कहा जा रहा है कि अधिकतम और न्यूनतम तीव्रताओं का अनुपात छत्तीस अनुपात एक दिया गया है, यानी यहाँ पर आई मैक्सिमम और आई मिनिमम इन दोनों वैल्यूज का अनुपात दिया गया है और इसकी वैल्यू यहाँ पर दी गई है छत्तीस अनुपात एक। अब यहाँ पर अगर हमें आई मैक्सिमम की वैल्यू को कैलकुलेट करना हो तो इसकी वैल्यू कितनी होगी? तो देखिए आई मैक्सिमम के लिए वैल्यू होती है k into A one plus A two का स्क्वायर, और यहाँ पर अगर हमें आई मिनिमम की वैल्यू को कैलकुलेट करना हो तो इसकी वैल्यू कितनी होगी? तो देखिए यहाँ से इसकी वैल्यू हो जाएगी k into A one minus A two का होल स्क्वायर, जहाँ पर ए वन ए टू से बड़ा होगा। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर इस वैल्यू को हम इसके बराबर कर देंगे तो यहाँ से हमें क्या मान प्राप्त होगा? देखिए यहाँ से k और k का टर्म कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से हमें मान प्राप्त हो जाएगा A one plus A two upon A one minus A two. और इसकी वैल्यू को जब हम ज्ञात करेंगे तो इस टर्म का हम वर्गमूल ज्ञात करेंगे। देखिए यहाँ पर होल स्क्वायर किया गया है तो स्क्वायर को हटा देंगे तो इसका वर्गमूल हम ज्ञात कर लेंगे। तो यहाँ से ये टर्म अंडर रूट में आ जाएगा, तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी अंडर रूट छत्तीस बटे एक। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर इसका जब हम वर्गमूल ज्ञात करेंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी छह बटे एक। अब यहाँ पर इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए कुछ कॉमन लेंगे, यहाँ पर हम a2 के टर्म को कॉमन लेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी a one upon A two plus one और अपॉन में वैल्यू हो जाएगी, देखिए यहाँ से वैल्यू हो जाएगी A one upon A two minus one. यहाँ से हमने ए टू को कॉमन ले लिया है और इसकी वैल्यू यहाँ पर छह बटे एक के बराबर हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमें क्या मान प्राप्त होगा? देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है A one upon A two plus one बटे में लिखा हुआ है A one upon A two minus one, इसकी वैल्यू छह के बराबर है। तो यहाँ पर हर में जो टर्म लिखा हुआ है इसका हम इसमें गुणा कर देंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी A one upon A two plus one और इसका मान किसके बराबर होगा? यहाँ पर हम छह से गुणा कर देंगे A one upon A two minus one से। अब यहाँ पर जो टर्म प्राप्त हो रहा है इसे हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी A one upon A two plus one is equal to, यहाँ पर छह का गुणा हम दोनों टर्म में कर देंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी छह गुणे A one upon A two minus छह। अब यहाँ पर देखिए A one upon A two के टर्म को हम एक तरफ अलग कर देंगे और एक को हम छह के पास कर देंगे तो यहाँ से हमें क्या मान प्राप्त होगा? देखिए यहाँ से हमें मान प्राप्त हो जाएगा A one upon A two minus छह गुणे A one upon A two और एक को हम बराबर के इस तरफ लाएँगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी माइनस सात। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो एक यहाँ पर एक से गुणा किया गया है, मान लीजिए एक से गुणा किया गया है तो यहाँ पर हो जाएगा one A one upon A two minus six into A one upon A two. इसकी वैल्यू कितनी होगी? तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी माइनस पाँच गुणे A one upon A two और इसका मान माइनस सात के बराबर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से माइनस और माइनस का टर्म कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से A one upon A two का अगर हम अनुपात ज्ञात करें तो इसकी वैल्यू कितनी होगी? तो यहाँ पर देखिए पाँच को हम हर में लेके जाएँगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी सात बटे पाँच। अब यहाँ पर पूछ क्या रहा है? तो यहाँ पर पूछ रहा है कि व्यतिकरण करने वाली तरंगों के आयामों तथा तीव्रताओं का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर हमने आयामों का अनुपात ज्ञात कर लिया, यानी A one upon A two का जो अनुपात होगा, इसकी वैल्यू हो जाएगी सात बटे पाँच। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें तीव्रताओं का अनुपात ज्ञात करना है, यानी यहाँ पर हमें I1 और I2 इन दोनों के अनुपात की वैल्यू को ज्ञात करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम I1 की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो I1 की वैल्यू कितनी होगी? देखिए I1 के लिए फार्मूला हो जाएगा I1 is equal to K into A one square. अब k into A one square की वैल्यू कितनी होगी? तो देखिए a1 का मान दिया गया है सात, तो यहाँ से I1 की वैल्यू हो जाएगी k गुणे सात का स्क्वायर और यहाँ से इसकी वैल्यू हो जाएगी k गुणे उनचास और ये यहाँ पर I1 की वैल्यू हो जाएगी और इसे हम लिखेंगे समीकरण नंबर एक। अब यहाँ पर हम I2 की वैल्यू को ज्ञात करेंगे तो I2 के लिए फार्मूला हो जाएगा k into A two square. अब यहाँ पर इस फार्मूले में हम A2 की वैल्यू लिखेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी k गुणे A2। A2 का मान कितना है? इसका मान दिया गया है पांच और पांच का स्क्वायर करेंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी पच्चीस और ये यहाँ पर I2 की वैल्यू हो जाएगी और इसे हम लिखेंगे समीकरण नंबर दो। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम समीकरण एक और समीकरण दो इन दोनों का हम अनुपात ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर जब हम अनुपात ज्ञात करेंगे तो देखिए यहाँ से कुछ ना कुछ कैंसिल होगा। अब क्या कैंसिल होगा? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ से k और k कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से I1 अपॉन I2 की वैल्यू हो जाएगी I1 upon I2 is equal to उनचास बटे पच्चीस। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने तीव्रताओं के अनुपात की वैल्यू को भी कैलकुलेट कर लिया और इसका मान कितना होगा? तो यहाँ से तीव्रताओं यानी I1 अपॉन I2 की वैल्यू हो जाएगी उनचास बटे पच्चीस। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि यंग के द्विस्लिट प्रयोग में प्रकाश की तरंग दैर्ध्य यानी लैम्डा की वैल्यू दी गई है 6000 एंगस्ट्रॉम। यहाँ पर कहा जा रहा है कि स्लिटों के मध्य की दूरी 0.05 सेंटीमीटर तथा स्लिटों से पर्दे के बीच की दूरी एक मीटर है। अब यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि प्रथम अदीप्त व प्रथम दीप्त फ्रिंज के मध्य की दूरी ज्ञात कीजिए। अब प्रश्न में जो कुछ भी कहा जा रहा है इसे हम एक चित्र के माध्यम से समझेंगे। अब यहाँ पर देखिए प्रकाश का स्रोत है और प्रकाश का स्रोत यहाँ पर इस छिद्र से बाहर निकलता है। अब यहाँ पर दो स्लिट लगाए गए हैं S1 और S2, और इन S1 और S2 से यहाँ पर जब फ्रिंजें निकलती हैं यानी तरंगे जब निकलती हैं तो यहाँ पर फ्रिंजों का निर्माण होता है। अब यहाँ पर देखिए जो काली पट्टी है ये अदीप्त फ्रिंज कहलाएगी और जो यहाँ पर सफेद पट्टियाँ दिखाई दे रही हैं इन्हें हम कहेंगे दीप्त फ्रिंज।
अब प्रश्न में क्या क्या चीजें दी गई हैं, सबसे पहले इसे हम नोट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए प्रकाश का तरंगदैर्ध्य दिया गया है, यानी यहाँ पर लैम्डा की वैल्यू दी जा रही है, तो लैम्डा का मान हो जाएगा लैम्डा इज इक्वल टू 6000 एंगस्ट्रॉम। अब यहाँ पर इसे हम थोड़ा सा परिवर्तित करेंगे, देखिए यहाँ पर गुणा कर देंगे 6000 में 10 की घात माइनस दस से। अब यहाँ पर देखिए इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी छह गुणे दस की घात माइनस सात, और इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक यहाँ पर मीटर में प्राप्त हो जाएगा, तो ये हो जाएगी लैम्डा की वैल्यू। अब यहाँ पर और क्या कहा जा रहा है, तो देखिए कहा जा रहा है कि स्लिटों के मध्य की दूरी 0.05 सेंटीमीटर है। देखिए यहाँ पर ये स्लिट S1 है और ये स्लिट S2 है, और इनके बीच की जो दूरी है यानी जो d की वैल्यू है इसका मान हो जाएगा 0.05 सेंटीमीटर। अब इस वैल्यू को यहाँ पर हम मीटर में परिवर्तित करेंगे तो देखिए इसकी वैल्यू हो जाएगी 0.05 गुणे दस की घात माइनस दो मीटर। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि स्लिटों से पर्दे के बीच की दूरी एक मीटर है, यानी यहाँ पर स्लिट है और यहाँ पर पर्दा है, ये, ये जो दूरी होगी इसका मान हो जाएगा एक मीटर। अब इस दूरी को हम कैपिटल डी से व्यक्त करते हैं तो यहाँ से कैपिटल डी की वैल्यू हो जाएगी एक मीटर। अब यहाँ पर देखिए कहा जा रहा है कि यहाँ पर प्रथम अदीप्त और प्रथम दीप्त फ्रिंज के मध्य की दूरी ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर ये जो फ्रिंज है ये दीप्त हो जाएगा और ये जो फ्रिंज है ये अदीप्त हो जाएगा, इनके बीच की दूरी को हमें कैलकुलेट करना है। अब यहाँ पर देखिए हमारे पास फार्मूला होता है beta is equal to lambda D upon small D. अब ये किस चीज का फार्मूला है, तो देखिए यहाँ पे जो फार्मूला है ये यहाँ पर दो लगातार अदीप्त फ्रिंजों के बीच की दूरी का फार्मूला है या दो लगातार दीप्त फ्रिंजों के बीच की दूरी का फार्मूला है। तो यहाँ पर इस फार्मूले में हम सभी वैल्यूज को पुट करेंगे और इसका हम आधा कर देंगे, तो यहाँ पर हमें यह ज्ञात हो जाएगा कि प्रथम दीप्त और प्रथम अदीप्त इनकी फ्रिंजों के बीच की दूरी क्या होगी। तो चलिए हम वैल्यूज को पुट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए लैम्डा की वैल्यू कितनी है, इसका मान दिया गया है छह गुणे दस की घात माइनस सात मीटर, इसे हम उतार देंगे। डी की वैल्यू कितनी है, तो डी का मान दिया गया है एक मीटर, एक लिख देंगे और बटे में हम स्मॉल डी की वैल्यू को लिखेंगे और इसका मान दिया गया है 0.05 गुणे दस की घात माइनस दो मीटर। अब यहाँ पर जो टर्म प्राप्त हो रहा है इसे हम सिंप्लीफाई करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए यहाँ से वैल्यू हो जाएगी छह गुणे दस की घात माइनस सात, इस वैल्यू को उतार देंगे और बटे में हम लिख देंगे पांच गुणे दस की घात माइनस चार। देखिए यहाँ पर 0.05 लिखा हुआ है तो दशमलव को हटाएंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी दस की घात माइनस चार। अब इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी छह बटे पांच गुणे दस की घात माइनस सात गुणे दस की घात प्लस चार। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी साठ बटे पांच और यहाँ पर क्या मान होगा, तो इसमें हम गुणा कर देंगे दस की घात माइनस सात से और इसके बाद गुणा कर देंगे दस की घात तीन से। देखिए दस की घात चार है, एक जीरो यहाँ पर हम साठ के साथ लगा देंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी दस की घात तीन। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो टर्म प्राप्त हो रहा है इसे हम थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे तो पांच से हम साठ में भाग देंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी बारह और यहां से बीटा की वैल्यू हो जाएगी बीटा इज इक्वल टू बारह गुणे दस की घात माइनस चार और इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक यहां पर मीटर में प्राप्त हो जाएगा। अब यहां पर देखिए जो बारह गुणे दस की घात माइनस चार वैल्यू मिली है, ये यहां पर दो लगातार अदीप्त फ्रिंज या दो लगातार दीप्त फ्रिंजों के बीच की दूरी है। लेकिन हमें कैलकुलेट क्या करना है, हमें यहां पर प्रथम अदीप्त और प्रथम दीप्त इनके फ्रिंजों के बीच की दूरी को ज्ञात करना है। तो इस दूरी को हम कैसे ज्ञात करेंगे, यहां से हम वैल्यू ज्ञात करेंगे बीटा बाई टू का। तो यहां से वैल्यू कितनी होगी, तो यहां से वैल्यू हो जाएगी बारह गुणे दस की घात माइनस चार बटे दो हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहां पर जो प्रथम अदीप्त और प्रथम दीप्त फ्रिंज है इनके बीच की जो दूरी होगी इसका मान हो जाएगा छह गुणे दस की घात माइनस चार मीटर। अब यहां पर देखिए इस वैल्यू को हम थोड़ा सा और परिवर्तित कर सकते हैं। कैसे परिवर्तित करेंगे, अगर इसे हमें मिलीमीटर में परिवर्तित करना हो तो हम क्या करेंगे, यहां पर हम दस की घात तीन से गुणा कर देंगे तो ये वैल्यू यहां पर मिलीमीटर में परिवर्तित हो जाएगी। अब यहां पर देखिए यहां से वैल्यू हो जाएगी 0.6 मिलीमीटर। तो इस प्रकार से यहां पर जो प्रथम दीप्त फ्रिंज और प्रथम अदीप्त फ्रिंज है इनके बीच की जो दूरी होगी इसका मान हो जाएगा 0.6 मिलीमीटर। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहां पर हमसे पूछा जा रहा है कि यदि यंग के प्रयोग में दो स्लिटों की चौड़ाइयां 16 अनुपाते एक के अनुपात में है और यहां पर कहा जा रहा है कि व्यतिकरण के प्रतिरूप में अधिकतम और न्यूनतम तीव्रता के अनुपात की गणना कीजिए। अब यहां पर क्या क्या चीजें कही जा रही हैं सबसे पहले उसे हम नोट करेंगे। तो कहा जा रहा है कि दो स्लिटों की जो चौड़ाइयां हैं इनका अनुपात दिया गया है सोलह अनुपाते एक। तो यहां से वैल्यू हो जाएगी W1 upon W2। W क्या है, विड्थ है, विड्थ मतलब चौड़ाई हो गई। तो यहां पर इसका जो अनुपात है इसकी वैल्यू हो जाएगी सोलह बटे एक। इस वैल्यू को हम यहां पर नोट कर लेंगे। अब यहां पर देखिए हमारे पास जो फ्रिंजें निर्मित हो रही हैं इन फ्रिंजों की जो तीव्रताएं हैं हम मान लेंगे जो इनकी तीव्रता है इसका मान हो जाएगा I1 और I2। अब यहां पर देखिए यहां पर जो तीव्रताएं होती हैं तीव्रताओं का संबंध स्लिटों की चौड़ाइयों से होता है। अब किस प्रकार से होता है, तो यहां पर देखिए जो I1 की वैल्यू होगी इसका जो मान होगा यह I1 समानुपाती हो जाएगा W1 के। इसी प्रकार से यहां पर जो I2 होगा यह W2 के समानुपात में हो जाएगा। अब यहां पर देखिए यहां से अगर हम I1 और I2 इन दोनों का अनुपात ज्ञात करें तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, यहां से I1 अनुपाते I2 की वैल्यू हो जाएगी W1 अनुपाते W2 और इसे हम लिख देंगे समीकरण नंबर एक। अब यहां पर देखिए यहां पर जो तीव्रताएं होती हैं तीव्रताओं का संबंध आयाम से भी होता है। तो इस प्रकार से यहां पर हम तीव्रताओं का संबंध आयाम से भी ज्ञात करेंगे। तो यहां से I1 की वैल्यू कितनी होगी, देखिए यहां से I1 की वैल्यू हो जाएगी I1 is equal to K into A one square. इसी प्रकार से अगर हम यहां पर I2 की वैल्यू को ज्ञात करें तो इसका मान हो जाएगा K into A two square.
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम इन दोनों का अनुपात ज्ञात करेंगे। तो जब हम अनुपात ज्ञात करेंगे तो यहाँ से कुछ ना कुछ कैंसिल हो जाएगा। देखिए यहाँ से k और k ये दो वैल्यूज कैंसिल हो जाएँगी। तो यहाँ से I1 one upon I two की वैल्यू हो जाएगी A1 upon A two और इसका हम स्क्वायर कर देंगे और इसे हम लिख देंगे समीकरण नंबर दो। अब यहाँ पर समीकरण एक और समीकरण दो, इन दोनों समीकरणों की आप तुलना कीजिए। तो इन दोनों समीकरण के बाएँ पक्ष आपस में समान है तो यहाँ से दाहिने पक्ष भी आपस में समान हो जाएँगे। तो इस प्रकार से यहाँ से हम वैल्यू लिख सकते हैं W1 one upon W two is equal to A one square upon A two का स्क्वायर। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर W1 one upon W two की वैल्यू कितनी है? तो इसका मान दिया गया है W1 upon W2 is equal to सोलह बटे एक। तो सोलह बटे एक की वैल्यू को हम यहाँ पर पुट कर देंगे तो यहाँ से A1 upon A two की वैल्यू हमें ज्ञात हो जाएगी। तो चलिए हम इस वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ से A1 square upon A two square is equal to value कितनी होगी? तो यहाँ से W1 upon W two की वैल्यू को पुट करेंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी सोलह बटे एक। अब यहाँ पर बाएँ पक्ष का वर्ग किया गया है तो इसकी अगर हम वैल्यू को ज्ञात करें तो दाहिने पक्ष का हमें वर्गमूल ज्ञात करना पड़ेगा। तो यहाँ से वैल्यू कितनी होगी? देखिए यहाँ पर हम दाहिने पक्ष का वर्गमूल ज्ञात करेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी A one upon A two is equal to under root सोलह अपॉन एक। अब यहाँ से इस वैल्यू को हम कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ से A one upon A two की वैल्यू हो जाएगी चार बटे एक। अब यहाँ से ए वन की वैल्यू चार हो जाएगी और ए टू की वैल्यू यहाँ पर एक प्राप्त हो जाएगी। अब यहाँ पर हमें कैलकुलेट क्या करना है? तो देखिए कहा जा रहा है कि व्यतिकरण प्रतिरूप में अधिकतम और न्यूनतम तीव्रता के अनुपात की गणना कीजिए। यानी यहाँ पर हमें आई मैक्सिमम और आई मिनिमम की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। अब आई मैक्सिमम की वैल्यू कितनी होगी? तो देखिए इसके लिए फार्मूला हो जाएगा k into A one plus A two का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर इस फार्मूले में हम सभी वैल्यू को पुट करेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी k गुणे ए वन की वैल्यू कितनी है, इसका मान दिया गया है चार, तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी चार प्लस ए टू की वैल्यू यहाँ पर एक है तो यहाँ पर हम एक पुट कर देंगे और इसका हम वर्ग कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए यहाँ से आई मैक्सिमम की वैल्यू हो जाएगी I maximum is equal to K into पांच का स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ से आई मैक्सिमम की वैल्यू हो जाएगी I maximum is equal to K गुणे पच्चीस और इसे हम लिख देंगे समीकरण नंबर एक। अब यहाँ पर हमें आई मिनिमम की वैल्यू को कैलकुलेट करना है तो इसकी वैल्यू कितनी होगी? देखिए यहाँ से इसके लिए फार्मूला हो जाएगा k is equal to A one और ए टू, इन दोनों में से जो बड़ा होगा उसी से हम घटा देंगे और इसका हम वर्ग कर देंगे। तो यहाँ पर a1 की वैल्यू बड़ी है, देखिए a1 का मान चार है, a2 का मान एक है। अब इस फार्मूले में हम सभी वैल्यूज को पुट कर देंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी k गुणे चार माइनस एक और इसका हम वर्ग कर देंगे। तो इस प्रकार से यहाँ से आई मिनिमम की वैल्यू हो जाएगी I minimum is equal to K गुणे, यहाँ पर देखिए चार में से एक घटाएँगे तो इसकी वैल्यू तीन हो जाएगी, तीन का वर्ग करेंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी नौ और इसे हम लिख देंगे समीकरण नंबर दो। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आई मैक्सिमम और आई मिनिमम इन दोनों वैल्यूज को हमने कैलकुलेट कर लिया और इन्हीं के अनुपात की हमें गणना करनी है। तो चलिए गणना करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर इन दोनों वैल्यूज की हम गणना करेंगे यानी उन दोनों का अनुपात ज्ञात करेंगे तो यहाँ से कुछ ना कुछ कैंसिल हो जाएगा। देखिए यहाँ से k और k ये वैल्यू कैंसिल हो जाएगी, तो यहाँ से आई मैक्सिमम और आई मिनिमम इनका जो अनुपात होगा इसकी वैल्यू देखिए यहाँ पर क्या होगी, पच्चीस बटे नौ हो जाएगी। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम वैल्यू पुट कर देंगे पच्चीस बटे नौ। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो अधिकतम और न्यूनतम तीव्रता का अनुपात होगा इसका मान हो जाएगा पच्चीस बटे नौ। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि यंग के द्विस्लिट प्रयोग में व्यतिकरण प्रतिरूप में उच्चिष्ट, उच्चिष्ट मतलब मैक्सिमम और निम्निष्ठ, निम्निष्ठ का मतलब हो गया मिनिमम, पर प्रकाश की तीव्रता का अनुपात चार अनुपात एक है। दोनों स्लिट्स की चौड़ाइयां ज्ञात कीजिए। अब प्रश्न में क्या-क्या चीजें कही जा रही हैं सबसे पहले उसे हम नोट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो प्रतिरूप में उच्चिष्ट यानी मैक्सिमम और मिनिमम तीव्रता का जो अनुपात है इसका मान है चार अनुपात एक, यानी यहाँ पर आई मैक्सिमम और आई मिनिमम इनका जो अनुपात दिया गया है इसकी वैल्यू हो जाएगी चार अनुपात एक या चार बटे एक। इस वैल्यू को यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर अगर हमें आई मैक्सिमम की वैल्यू को कैलकुलेट करना हो तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, तो देखिए इसके लिए फार्मूला हो जाएगा I maximum is equal to K into A one plus A two का whole square. A one A two क्या है, तो ए वन ए टू यहाँ पर आयामों की संख्या है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से अगर हमें आई मिनिमम की वैल्यू को कैलकुलेट करना हो तो इसके लिए फार्मूला हो जाएगा k into A one minus A two का whole square. A one minus A two क्यों लिखा है, क्योंकि यहाँ पर ए वन की वैल्यू बड़ी है, ए वन ए टू की वैल्यू छोटी है, तो इस प्रकार से हम A two A one minus A two की वैल्यू को ज्ञात करेंगे। अब यहाँ पर अगर हम इन दोनों का अनुपात ज्ञात करें तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, तो देखिए जब हम अनुपात को ज्ञात करेंगे तो यहाँ से कुछ ना कुछ कैंसिल हो जाएगा। देखिए यहाँ से k और k का टर्म कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से I मैक्सिमम और आई मिनिमम इनका जो अनुपात होगा इसकी वैल्यू हो जाएगी a1 प्लस ए टू का होल स्क्वायर और बटे में हम लिख देंगे a1 माइनस ए टू का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर प्रश्न में पूछा क्या जा रहा है, तो प्रश्न में हमसे पूछा जा रहा है कि दोनों स्लिट्स की चौड़ाई ज्ञात कीजिए। अब स्लिट्स की चौड़ाई को हम किससे व्यक्त करते हैं, तो इसे हम W से व्यक्त करते हैं और यहाँ पर हमें W की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। अब इस वैल्यू को हम कैसे ज्ञात करेंगे, तो देखिए W और A इन दोनों में संबंध होता है और संबंध कुछ इस प्रकार से होता है कि A1 अपॉन ए टू की वैल्यू हो जाएगी Under root W one upon W two. और इसी फार्मूले की सहायता से हम यहाँ पर W1 और W2 की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम A1 और A2 की वैल्यू को ज्ञात करेंगे। अब यहाँ पर देखिए, अगर इस टर्म से हम A2 की वैल्यू को कॉमन ले लें तो यहाँ पर क्या मान प्राप्त होगा? तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी A1 upon A two plus one और इसका हम वर्ग कर देंगे। अब यहाँ पर हम हर की वैल्यू को ज्ञात करेंगे तो यहाँ से भी हम a2 को कॉमन लेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी a1 upon A two minus one और इसका हम वर्ग कर देंगे और जो वैल्यू प्राप्त होगी इसका मान आई मैक्सिमम और आई मिनिमम के अनुपात के बराबर हो जाएगा। अब यहाँ पर आप इस टर्म को ध्यान से देखिए तो यहाँ पर a1 upon A two लिखा हुआ है और a1 upon A two की वैल्यू दी गई है under root W one upon W two. तो यहाँ पर इस वैल्यू को इस टर्म में हम पुट कर देंगे तो यहाँ से I maximum upon I minimum की वैल्यू परिवर्तित हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस वैल्यू को हम पुट करेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी under root W one upon W two plus एक और इसका हम वर्ग कर देंगे और बटे में हम लिख देंगे under root W one upon W two minus one और इसका भी हम वर्ग कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए आई मैक्सिमम और आई मिनिमम इसकी वैल्यू दी गई है चार बटे एक, तो यहाँ से हम वैल्यू पुट कर देंगे चार बटे एक। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से वैल्यू हो जाएगी under root W one upon W two plus एक और इसका हम वर्ग कर देंगे और बटे में हम लिख देंगे under root W one upon W two minus एक और इसका भी हम वर्ग कर देंगे और इसकी जो वैल्यू होगी इसका मान चार बटे एक के बराबर हो जाएगा। देखिए इस टर्म को हमने पहले लिखा है और इस टर्म को हमने बाद में लिख दिया है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बाएं पक्ष का वर्ग किया गया है तो यहाँ से अगर हम स्क्वायर के चिन्ह को हटाएंगे तो दाहिने पक्ष में हमें वर्गमूल करना पड़ेगा। तो इस प्रकार से यहाँ से वैल्यू हो जाएगी under root W one upon W two plus one और बटे में हम लिख देंगे under root W one upon W two minus one और इसकी वैल्यू कितनी होगी? तो देखिए इस पक्ष का हम वर्गमूल ज्ञात करेंगे तो यहाँ से इसकी वैल्यू हो जाएगी दो बटे एक। अब यहाँ पर देखिए हर में जो टर्म लिखा हुआ है इससे हम दो से गुणा करेंगे तो यहाँ से हमें क्या वैल्यू प्राप्त होगी? तो यहाँ पर देखिए यहाँ से वैल्यू हो जाएगी under root W one upon W two और इसमें हम एक जोड़ देंगे और इसकी जो वैल्यू होगी इसका मान किसके बराबर हो जाएगा? तो यहाँ से हम दो से गुणा कर देंगे under root W one upon W two minus एक से। अब यहाँ पर इस वैल्यू को हम कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी, देखिए दो का हम दोनों टर्म में गुणा करेंगे तो दो का गुणा करेंगे under root W one upon W two से माइनस यहाँ पे वैल्यू हो जाएगी दो और इसकी वैल्यू हो जाएगी under root W one upon W two plus one के। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस टर्म को हम बराबर के इस तरफ लाएंगे और एक को हम बराबर के इस तरफ लाएंगे तो यहाँ से कितनी वैल्यू मिलेगी? तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी under root W one upon W two और इसमें हम घटा देंगे माइनस दो गुणे under root W one upon W two से और इसका मान बराबर हो जाएगा माइनस दो माइनस एक के। अब यहाँ पर इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कुछ नहीं लिखा हुआ है तो हम मान लेंगे कि एक से गुणा किया गया है। अब एक गुणे under root W one upon W two minus दो गुणे under root W one upon W two, इसकी वैल्यू हो जाएगी minus under root W one upon W two is equal to minus तीन के बराबर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए कुछ कैंसिल हो रहा है तो यहाँ से माइनस और माइनस कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से वैल्यू हो जाएगी under root W one upon W two और इसका मान तीन के बराबर हो जाएगा। अब यहाँ पर तीन लिखा गया है तो हर में हम एक बढ़ा सकते हैं, यानी तीन बटे एक लिख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बाएँ पक्ष से अगर हम अंडर रूट को हटा दें तो यहाँ से कितनी वैल्यू प्राप्त होगी? तो यहाँ से अगर हम अंडर रूट को हटाएँगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी W one upon W two is equal to तीन बटे एक और इसका हम वर्ग कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए, इस टर्म को हम एक बार फिर से सॉल्व करेंगे तो यहाँ से W one upon W two की वैल्यू हो जाएगी तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ और एक का स्क्वायर एक प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो दोनों फ्रिंज हैं, इन फ्रिंजों की जो चौड़ाई है, इस वैल्यू को हमने कैलकुलेट कर लिया और यहाँ से W1 one upon W two का जो अनुपात होगा, इसकी वैल्यू हो जाएगी नौ बटे एक। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि यंग के द्विस्लिट प्रयोग में स्लिट और पर्दे के मध्य की दूरी एक मीटर है। यदि स्लिट के मध्य दूरी पाँच मिलीमीटर हो तो फ्रिंज की चौड़ाई 0.1 मिलीमीटर हो जाती है। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि प्रयुक्त प्रकाश की तरंगदैर्ध्य की गणना कीजिए। अब यहाँ पर प्रश्न में क्या क्या चीज़ें दी गई हैं, सबसे पहले उसे हम नोट करेंगे। तो देखिए, कहा जा रहा है कि द्विस्लिट प्रयोग में स्लिट और पर्दे इनके बीच की दूरी एक मीटर है, यानी यहाँ पर जो कैपिटल डी की वैल्यू है इसका मान दिया गया है एक मीटर। अब यहाँ पर और क्या कहा जा रहा है, तो देखिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि स्लिट के मध्य की दूरी पाँच मिलीमीटर है, यानी यहाँ पर जो स्मॉल डी की वैल्यू है, दोनों स्लिट S1 और S2 के बीच की दूरी है, इसका मान दिया गया है पाँच मिलीमीटर और इस वैल्यू को भी यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए मिलीमीटर में दिया गया है तो इसे हम मीटर में परिवर्तित करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी पाँच गुणे दस की घात माइनस तीन मीटर और ये यहाँ पर स्मॉल डी की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर और क्या कहा जा रहा है, तो देखिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि फ्रिंज की चौड़ाई 0.1 मिलीमीटर होती है, यानी यहाँ पर जो बीटा की वैल्यू है इसका मान है 0.1 मिलीमीटर। इस वैल्यू को भी यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए मिलीमीटर में दिया गया है तो इसे हम मीटर में परिवर्तित करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, इसका मान हो जाएगा एक गुणे दस की घात माइनस चार मीटर और ये यहाँ पर बीटा की वैल्यू हो जाएगी, यानी फ्रिंज की चौड़ाई हो जाएगी। अब यहाँ पर हमें कैलकुलेट क्या करना है, तो देखिए कहा जा रहा है कि हम जो स्रोत प्रयोग कर रहे हैं, यानी जिस प्रकाश का स्रोत प्रयोग कर रहे हैं उसका हमें तरंगदैर्ध्य यानी लैम्डा की वैल्यू ज्ञात करनी है। अब लैम्डा की वैल्यू हम कैसे ज्ञात करेंगे, तो देखिए इसके लिए फार्मूला हो जाएगा lambda is equal to beta into D upon capital D.
और इसी फार्मूले में हम सभी वैल्यूज को पुट कर देंगे। चलिए पुट करते हैं। तो यहाँ पर बीटा की वैल्यू कितनी है? इसका मान दिया गया है एक गुणे दस की घात माइनस चार। इस वैल्यू को हम नोट कर देंगे। स्मॉल डी, इसकी वैल्यू कितनी है? इसका मान दिया गया है पांच गुणे दस की घात माइनस तीन। इस वैल्यू को भी हम नोट कर लेंगे। बटे कैपिटल डी, इसका मान कितना है? एक मीटर है। तो यहां पर हम वैल्यू पुट कर देंगे एक मीटर। अब यहां पर ये जो टर्म प्राप्त हो रहा है इसे हम सॉल्व करेंगे। तो यहां से देखिए, यहां से जब इसे सॉल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी पांच गुणे दस की घात माइनस सात और ये यहां पर लैम्डा की वैल्यू हो जाएगी। और इसका मात्रक क्या होगा? तो इसका मात्रक यहां पर मीटर में प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहां पर जो प्रयुक्त होने वाला प्रकाश है इसका जो तरंगदैर्ध्य की वैल्यू हो जाएगी, इसकी वैल्यू होगी लैम्डा इज इक्वल टू पांच गुणे दस की घात माइनस सात मीटर।